Hello my dear students, welcome to Made Easy platform. मेरा नाम है Lamiya Naseem एंड आज हम लोग बात करने वाले हैं कॉलेज गोइंग स्टूडेंट्स के बारे में, क्योंकि जो कॉलेज गोइंग स्टूडेंट्स हैं वो इंजीनियरिंग कॉलेजेस में तो चले गए, मगर जो एक्चुअल इंजीनियरिंग उनको आनी चाहिए वो अभी कहीं ना कहीं मिसिंग है। तो आज हम प्रॉब्लम से ज़्यादा सॉल्यूशंस पर फोकस करने वाले हैं। हमारे साथ वरुण सर जुड़े हुए हैं, हमारे साथ Amrinder Sir जुड़े हुए हैं। और जो कॉलेज गोइंग स्टूडेंट्स हैं, जनरली जब वो कॉलेजेस में पढ़ाई करते हैं तो उनको एक्चुअल में वो फील नहीं आता है कि इंजीनियरिंग है क्या, वो प्यार नहीं कर पाते हैं।
है क्या,
और जब चार साल कॉलेज के गुजर जाते हैं तब उनको लगता है कि हमने चार साल किया क्या। तो उन सारे गैप्स को फिल करने के लिए MADE EASY आप सभी लोगों के लिए एक बहुत ही अच्छा प्लान लेके आया है जिसका नाम है EASY STEP.
हम्म
तो सबसे पहला क्वेश्चन तो मैं Amrinder Sir से ही पूछना चाहूंगी कि sir, what is easy step?
So Lamiya, जैसे हम जब डिस्कशन अभी कर रहे थे तो एक बहुत अच्छी बात आपने बोली थी कि बच्चा तो इंजीनियरिंग में चला गया बट इंजीनियरिंग बच्चे में नहीं आई।
नहीं आई है।
<laughs> अब ये एक ऐसा पॉइंट है कि बिल्कुल सही बात होती है कि जो सोसाइटी का प्रेशर है या अपने आसपास लोगों को देख के
हम्म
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 स्टूडेंट ने इंजीनियरिंग कॉलेज में तो एडमिशन ले लिया, अब वहां पे उसको इंजीनियरिंग में इंटरेस्ट ही नहीं आ रहा, वो घूमने फिरने में टाइम अपना बिता रहा है, उसका समय बीतता जा रहा है।
डेफिनेटली। हम्म हम्म
तो ये स्टूडेंट का कहीं ना कहीं एक रिक्वायरमेंट होती है कि उसको थोड़ा सा हैंड होल्डिंग मिल जाए कि उसका जो भी सेमेस्टर के कोर्सेज हैं उसको आगे उससे क्या करना है, कोई कॉम्पिटिटिव एग्जाम लिखना है, किसी कंपनी में जाना है, तो इसके लिए उसको कुछ ऐसी सपोर्ट मिल जाए जो सिस्टमेटिक हो, ऑथेंटिक हो, टाइम बाउंड मैनर में हो।
हम्म सही बात है। हम्म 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 एग्जैक्टली, क्योंकि सर अगर कॉलेज में कोई बच्चा स्टडी कर रहा है तो उसको थोड़ा सा मस्ती भी करनी है, क्योंकि कॉलेज के बाद सर मैं पर्सनली जानती हूँ कि लाइफ बहुत सीरियस हो जाती है, बहुत सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज आ जाती है।
हम्म हम्म, बिल्कुल। हम्म हम्म हम्म
तो EASY STEP किस तरीके से स्टूडेंट के जो सेमेस्टर्स हैं उसके साथ प्रॉपर तरीके से अलाइन हो सकता है जिससे उनको टाइम भी मिल पाए मस्ती करने का और साथ ही साथ जो कंसेप्चुअल क्लैरिटी है वो भी आनी बहुत ज़रूरी है।
हम्म हम्म, हम्म।
तो सर उसके लिए क्या कहना चाहेंगे आप?
तो जैसा Amrinder Sir ने कहा और एक लाइन आपने भी बोली कि बच्चा यही नहीं जानता है, बच्चे को प्यार नहीं हो पाता है अपनी इंजीनियरिंग से।
हम्म हम्म एग्जैक्टली, हाँ।
एक्चुअली लामिया, मैं इसमें थोड़ा सा एक पॉइंट ऐड करूंगा कि जैसे ही ट्वेल्थ क्लास के बाद बच्चा, सर जैसे हम अपने भी दिन याद करें तो ट्वेल्थ क्लास के बाद बच्चा जैसे ही इंजीनियरिंग कॉलेज में जाता है, पहली बार ही आज़ादी मिली होती है उसे।
हम्म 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 हम्म
तो काफ़ी सारे बच्चे का चार साल का जो टेन्योर है वो सिर्फ कॉलेज फेस्ट में निकल जाता है, एक्स्ट्रा करिकुलर में निकल जाता है।
हम्म हम्म सही बात है।
पहली बार आज़ादी मिली होती है, हॉस्टल लाइफ एंजॉय कर रहे होते हैं।
हम्म हम्म
लेकिन इन सब चीज़ों के चक्कर में जिस कर्तव्य के लिए वो वहां आए थे, जो कि एडुकेशन है और एक विजन है इंजीनियरिंग का, कि भाई एक इंजीनियरिंग सब्जेक्ट में आपका इंटरेस्ट क्यों होना चाहिए, इंजीनियरिंग पढ़ के आपको क्या मिलना चाहिए।
हाँ हम्म सही बात है। हम्म हम्म हाँ हाँ हम्म
सर आज की डेट में इंजीनियरिंग कॉलेज में कोई बच्चा इंटर कर रहा है तो अगर आप उससे ये पूछ लेना भाई तूने मैकेनिकल इंजीनियरिंग क्यों ली, एक जस्ट कॉलेज के अंदर एंटर कर रहा है, और अगर ये पूछ लें एकदम से सवाल कि यार तुमने ये ब्रांच क्यों चुनी, मैकेनिकल या सिविल क्यों चुनी, मैं आपको बता रहा हूं सर 99% बच्चे इस बात का जवाब नहीं दे पाएंगे कि भाई मैंने सर आउट ऑफ इंटरेस्ट ली है, या मेरे को ये पढ़ना चाहता, या मैं इच्छुक था इतना ज़्यादा।
हम्म <laughs> हाँ। हम्म हम्म। हाँ। हम्म। हम्म। हम्म।
तो आप सोच कर देखिए कि यहीं पर कितना बड़ा गैप क्रिएट हो चुका है।
हम्म।
बिग हाँ।
और अ, सर इसमें एक चीज़ और है, जैसे आपने बोला कि नहीं पता होता है कि हमने सिविल क्यों ले लिया, मैकेनिकल क्यों ले लिया, तो मेजॉरिटी ऑफ रीज़न तो सोसाइटी होता है।
हम्म। हम्म।
और यही रीज़न है कि जब फर्स्ट ईयर बच्चा कंप्लीट कर लेता है तो सेकेंड ईयर में आके वो ब्रांच चेंज करने की भी सोचता है कि भाई अ, मेरा तो सीएस में इंटरेस्टेड ही, मैं तो सीएस में इंटरेस्टेड ही नहीं था, सीएस मैंने कैसे ले ली, चलो अब सिविल में चेंज कर लेते हैं, क्योंकि सेकेंड ईयर से कोर स्टडी स्टार्ट होती है तो स्टूडेंट सोचता है कि सेकेंड ईयर से हम स्विच कर लेते हैं।
बिल्कुल। हाँ। हाँ।
तो ये एक प्रॉब्लम तो है।
मैं इसमें ये हाँ, बल्कि इसको और अगर डेप्थ में देखें तो ये लाइफ टाइम की पेन बन सकती है।
हम्म। एग्जैक्टली।
और मैक्सिमम स्टूडेंट्स को जो आज की डेट में हम ऑब्जर्व करते हैं, because if Made Easy is bringing something then we are talking about the solution of the things.
हम्म। hmm hmm. Exactly.
तो MADE EASY ने पहचाना है कि बच्चा किस तरह की तकलीफ में, किस तरह का पेन में है, और वो पेन सिर्फ चार साल तक ही सस्टेन नहीं करता है सर, ये जीवन भर का पेन बन जाता है, क्योंकि बच्चे को जब यही नहीं पता कि इंजीनियरिंग मैंने करी क्यों है, आउट ऑफ इंटरेस्ट क्या है, प्रैक्टिकलिटी क्या है, किस किस डोमेन में वो अपना कैरियर को फ्रेम कर सकता है, तो इस तरह का बच्चा जब चार साल बाद निकलता है, ना तो वो समाज के लिए उपयोगी रहता है और ना तो वो किसी इंडस्ट्री के लिए उपयोगी रहता है, क्योंकि जो आदमी खुद में ही कंफ्यूज्ड है हाईली एंड उसने पढ़ा ही नहीं है नॉलेज के टर्म्स में, स्किल्स के टर्म्स में, इंटरेस्ट के टर्म में, विजन के टर्म्स में, माइंडसेट के टर्म्स में, तो कैसे उस बच्चे को कोई भी नौकरी दे या समाज में कोई एक इज्जत दे।
हम्म। सही बात। हम्म। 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 सही बात है। हम्म। हम्म। सही बात है। सही बात है। हम्म। एग्जैक्टली, हाँ। हम्म। सही बात है।
सो, इसको अगर हम देखें तो इसके रिपरकर्सिव इफेक्ट्स बच्चा लाइफ टाइम तक झेलता है।
हम्म। सही बात है।
इसीलिए मैं आज इस माध्यम से इस कोर्स को ऐसा कहना चाहूंगा, this is a beautiful and a mind blowing course which is your first step towards engineering and उसको इजी बनाने के लिए EASY STEP है।
हम्म। हम्म। hmm. engineering. Hmm. EASY STEP है, शायद इसी वजह से ये नाम जो है सर डिसाइड करा गया है कि EASY STEP एक ऐसा कोर्स है कि जब आप कॉलेज में स्टडी करते हो, तो मैं खुद भी इंजीनियर हूँ, तो जब फर्स्ट सेमेस्टर सेकंड सेमेस्टर के एग्जाम आते हैं तो हम दो दिन पहले स्टडी करते हैं, फिर जो कॉलेज में इंटरव्यूज़ वगैरह हुए तो हम जो है दो दिन पहले रात भर बैठ के सारी किताबों को समझने की कोशिश कर रहे हैं, मगर समझ कुछ नहीं आता।
बिल्कुल। हम्म, हम्म, हम्म। अरे आप क्या, ये लोग ये लोग खुद जानते हैं <laughs> कि कितने पानी में है। अभी जितनी भी बातें हम कर रहे हैं ये इन बातों से रिलेट कर पा रहे होंगे।
Yes sir.
अच्छा, एक मैं बात बताऊं, जैसे आपने भी बताया, हमने भी इंजीनियरिंग में
हम्म हम्म हम्म।
हाँ।
क्या होता है कि जैसे हम किसी सब्जेक्ट को हमें पढ़ना है और हमें अब हमें पता लग गया यार पेपर आ गया, अब उसको पढ़ने के लिए हमने पहले से पढ़ाई नहीं करी है, तो या तो हम कोई किताब देखते हैं या तो किसी दोस्त से पूछते हैं कि यार ये हमको समझा दे।
हम्म। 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 हाँ, सही बात है।
अब उसने जो भी टूटा फूटा सा समझा है समझा है
<laughs> और टूटा फूटा समझा दे।
हम्म हम्म
वो बता देता है। या फिर बच्चे क्या करते हैं, वो नेट पे यूट्यूब पे सर्च करते हैं।
<laughs> हम्म।
अब क्या होता है कि प्रॉब्लम ये है कि ऑथेंटिसिटी होना जानकारी में और सिस्टमेटिक होना।
हम्म। जरूरी है। हम्म।
हम्म
आप किसी, जैसे मान लो आपको फ्लूइड मैकेनिक्स पढ़ना है, आप 200 घंटे सेमेस्टर के लिए आप नहीं पढ़ सकते।
हम्म। हम्म। सही बात है।
हम्म
आपको एक टाइम बाउंड मैनर में आपके लिए जो रिक्वायर्ड है चीज आपके Semester Exams के लिए, वो आपकी एक जगह होनी चाहिए और आपको पता होना चाहिए कि भाई मैं यहाँ से जब भी मुझे रिक्वायरमेंट होगी मैं इसको कवर कर सकता हूँ।
हम्म हम्म हम्म। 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 एग्जैक्टली। एंड सर आपने जो ये बात बोली ना, ये बात बहुत इंपॉर्टेंट है कि जो टूटा फूटा ज्ञान है वो और हानिकारक है, क्योंकि आप एक गलत चीज को सीख के उसको सही दिमाग में करना बहुत मुश्किल काम है, मगर एक सही चीज को इनिशियली सीखना वो आसान काम है।
हम्म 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 हम्म,
मतलब मुझे सर ऐसा लगता है कि लर्निंग आसान है, अनलर्निंग मुश्किल है। जो गलत चीजें आपने कंज्यूम कर ली, गलत टॉपिक्स
बिल्कुल बिल्कुल।
हम्म।
कंज्यूम कर लिए, उसको भूलना क- मुश्किल है, मगर जो सही चीजें आप सीख रहे हो वो सीखना आपके लिए बिल्कुल आसान होने वाला है।
उसको बिल्कुल। और आपने जो पॉइंट बोला उसमें मैं एक और पॉइंट ऐड कर दूं, time is the most valuable thing.
हम्म। Yes.
And student life में ना हम लोग इतना ज़्यादा फोकस रखते नहीं है, लेकिन आगे चल के हमें ये समझ में आने लगता है कि टाइम जो लूज आउट कर दिया हमने, जैसे अभी Amrinder Sir ने बोला कि यूट्यूब पे अगर मैं कुछ सर्च करने लग रहा हूँ, वो इतना ज़्यादा डिस्टॉर्टेड है, इतना ज़्यादा फैला हुआ है और उसकी ऑथेंटिसिटी के बारे
हम्म। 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 हम्म।
हम्म।
में हमें कुछ नहीं पता।
हम्म।
सो, बच्चे को ये सोचना है कि मुझे एक टाइम बाउंडेड मैनर में बेस्ट पॉसिबल क्वालिटी इंफॉर्मेशन अगर मिल रही है, that is worth it for the semester examination as well as for the interview.
हम्म। सो उससे definitely. Hmm.
And एक और देखिए, सेमेस्टर एग्जाम और इंटरव्यू में तो आपकी हेल्प करेगा ही करेगा, इसमें तो कोई डाउट ही मत रखिए, बट उससे कई गुना इंपॉर्टेंट चीज है जो विजन डेवलप होगा, जो माइंडसेट डेवलप होगा।
हम्म। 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 हम्म।
MADE EASY के teachers, they are varying in experience from let us say 15 years to 25 years of experience.
definitely. hmm.
So एक 15 से 25 साल के एक्सपीरियंस के जो टीचर आपका माइंडसेट डेवलप करेंगे engineering के प्रति, उसकी प्रैक्टिकलिटीज के प्रति, उसके अप्रोच के प्रति, तो उससे जो आपका माइंड ओपन अप होगा, जो एक विजन मिलेगा, वो कई गुना ज्यादा इंपॉर्टेंट है।
हम्म। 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 सही बात। हम्म। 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 एग्जैक्टली।
बाकी चीजें तो आपके काम आएंगी ही आएंगी, लेकिन ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज है।
हम्म। हम्म।
Because Lamiya, because the thing is कि अगर कोई एक फर्स्ट ईयर के बच्चे को हम बोलें तू गेट के लिए पढ़ ले या फिर आप इंजीनियरिंग सर्विसेज का तैयारी कर लो, तो मुझे ऐसा लगता है कि कहीं बच्चा एकदम से अरे ये तो बहुत बड़े पेपर है, मैं तेरह सब्जेक्ट एक साथ कैसे पढ़ूं।
हम्म। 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 बहुत बड़ी चीज है, हाँ।
तो हमारा इसके पीछे कॉन्सेप्ट ये है कि बच्चा पहले एक फील ले ले चीजों की, सब्जेक्ट के बारे में एक जनरल अंडरस्टैंडिंग हो जाए, एक बेसिक फंडामेंटल क्लियर हो जाए।
हम्म। सही बात। हम्म। हम्म। हम्म।
सर बहुत बारी आ, हम लोगों ने अपने टीचिंग एक्सपीरियंस में नोटिस किया है कि हमारे पास जैसे MADE EASY में गेट के कोर्स में काफी बार ऐसे बच्चे आते हैं जिनको कुछ नहीं पता होता, बिल्कुल जीरो तो छोड़िए, अगर जीरो लेवल पे आते हैं तो हम बहुत खुश होते हैं।
हम्म। हम्म। सही बात।
जैसा आपने कहा बीच में कि अनवाइंड करना बड़ा मुश्किल है, वो जो गलत इंफॉर्मेशन है, तो बेसिकली माइनस की तरफ में बच्चा आ रहा है, तो माइनस से पहले उसे जीरो पे लेकर आया जाता है।
हाँ, एग्जैक्ट। हम्म। हम्म, हम्म। और फिर जीरो से प्लस।
जब हाँ, जब बच्चा जीरो पे पहुंचता है तब जाके बच्चे को ना एक कॉन्फिडेंस आ पाता है कि नहीं यार गेट और इंजीनियरिंग सर्विसेज इतनी बड़ी चीज नहीं है, या फिर मास्टर्स लेवल का कोर्स करना या कुछ करना इतनी कोई बड़ी चीज नहीं है, क्योंकि बहुत बारी बच्चा ना अंडर परफॉर्म करता है सिर्फ इसी डर में कि यार ये पता नहीं क्या चीजें हैं, और वो शुरू भी नहीं कर पाता।
हाँ। हम्म। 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 सही बात है।
तो शुरू करने के लिए the first step is easy step.
सबसे बेस्ट है। Yes yes definitely. और गेट और ईएससी की प्रिपरेशन में भी तो सर हम सेमेस्टर के ही सब्जेक्ट्स पढ़ते हैं।
बिल्कुल
अब होता क्या है कि चार साल हम बिल्कुल ही नहीं पढ़ते हैं, हमें समझ ही नहीं आती इंजीनियरिंग क्या है। तो उसके बाद जब गेट ईएससी का मन बनाते हैं तो तीन तीन साल लग जाते हैं प्रिपरेशन करने में।
बिल्कुल। हम्म हम्म
और EASY STEP एक ऐसा कोर्स है, it will be the recorded course, जिसमें आपको सारे सब्जेक्ट्स के रिकॉर्डेड सेशंस मिलेंगे जो आप अपने सेमेस्टर्स के साथ अलाइन भी कर सकते हो। इसका सबसे बेस्ट चीज़ क्या है कि सारे सब्जेक्ट एक साथ मिलेंगे।
हम्म हम्म हम्म
तो जब सारे सब्जेक्ट एक साथ मिल रहे हैं तो सबसे बेस्ट चीज़ क्या है कि सेमेस्टर में सपोज चार सब्जेक्ट्स आ रहे हैं, तो वो चार सब्जेक्ट और इस EASY STEP से वही सेम चार सब्जेक्ट को अगर हमने क्लब कर लिया, सेमेस्टर मार्क्स इंप्रूव हो गए। फिर आपके जो इंटरव्यूज होंगे, if you don't want to prepare any competitive examination then interviews तो देना है, नौकरी तो सभी को करनी है, उसमें तो टेक्निकल नॉलेज की रिक्वायरमेंट है ही।
हम्म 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 हम्म, बिल्कुल।
क्योंकि जनरली स्टूडेंट्स को क्या लगता है कि प्रिपरेशन मीन्स हमें ईएससी में जाना है, हमें गेट में जाना है, हमें सिर्फ सरकारी नौकरी करनी है। If you want to do it, it is best, but if you don't want to do it, still you have to study.
hmm definitely
और वो study I think EASY STEP से बेटर कहीं हो नहीं सकती, क्योंकि उसमें आपको सारे सब्जेक्ट्स का इन डेप्थ नॉलेज एक तो देखने को मिल रहा है, जो आपके इंटरव्यूज में हेल्प कर रहा है, आपकी कंसेप्ट बिल्डिंग में हेल्प कर रहा है, आपकी नॉलेज को बढ़ा रहा है। एंड इसके बाद जो सर वो वाली प्रॉब्लम थी कि तीन तीन साल पेपर नहीं निकल रहा है, आप फिर तैयारी शुरू करोगे तो जो निगेटिव से जीरो का सफर है और जीरो से और ऊपर का सफर है वो तो खत्म ही हो गया, टाइम सेव हो गया।
नहीं निकल रहा है और ऊपर का सफर है। बिल्कुल आपका टाइम सेव हो रहा है, आप पहले से इस फ्रेम ऑफ माइंड में
और एक ना
हम्म।
पहुंच रहे हैं।
देखिए, जो कई बार जैसे हम क्लास में पढ़ाते हैं तो जो आपने बोला वो बहुत इंपॉर्टेंट बात ये है कि बच्चा किसी चीज़ को गलत सीख के आ गया,
हम्म। हम्म।
हम्म
अब वो ठीक है सेमेस्टर लेवल तक किसी तरह उसका काम चल जाता है और
हाँ। हम्म, हम्म, हम्म।
सर Semester Exams हम सबने निकाले और हम सबको पता है कि यूनिवर्सिटी के Semester Exams कैसे निकलते हैं
उसमें भी घिस घिसते घिसते पिटते <laughs>
निकल जाते हैं सर।
और गलत सीखने से प्रॉब्लम ये है कि गलत सीखने से आप का वो थॉट प्रोसेस बिल्ड होता है, और
एक रात की पढ़ाई में।
हम्म।
उसको जब आपको किसी चीज को सही सीखना है तो उसमें पहले आप उसको डिसमेंटल करो और उससे फाइट करने में आपकी बहुत एनर्जी जाती है।
हाँ। हाँ। हम्म। और जो रेजिस्टेंस आता है ना, नहीं जो हमें आता है वही सही है <laughs> तो उससे नई चीज़ जो है ना सीखना थोड़ा मुश्किल हो जाता है, तो उसमें भी आई थिंक बहुत हेल्पफुल होगा।
हम्म। हम्म, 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 हम्म,
एक प्रॉब्लम मुझे सर पर्सनली और दिखती है स्टूडेंट्स में कि हमें चार साल पता ही नहीं चलता है कि हमारा एरिया ऑफ इंटरेस्ट क्या है, और इसमें हमें पर्सनली ऐसा लगता है कि जब तक आप स्टडी करोगे नहीं तब तक आप एरिया ऑफ इंटरेस्ट डेवलप भी नहीं कर सकते।
हम्म, हम्म, हम्म,
हमने किसी चीज़ को एक्सप्लोर ही नहीं करा तो हमें क्या पता हमारा क्या इंटरेस्ट है। और इंजीनियरिंग सब्जेक्ट्स ऐसे सब्जेक्ट्स हैं जो मल्टीपल डोमेन में आपको एक्सप्लोर कराते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल। हम्म, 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 हम्म,
जैसे फॉर एग्जांपल मैकेनिकल है, थर्मल के सब्जेक्ट्स थर्मल की फील्ड में एक्सप्लोर करा रहे हैं, डिज़ाइन के सब्जेक्ट डिज़ाइन की फील्ड में, फिर प्रोडक्शन है, इंडस्ट्रियल मैनेजमेंट है, तो हम मैनेजमेंट को भी बेटर तरीके से समझ पाते हैं कि भाई मैनेजमेंट का क्या रोल है अगर हम टेक्निकल जॉब्स की बात करें तो।
हम्म, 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 हम्म।
अगर आप अच्छे से पढ़ोगे, समझोगे चीज़ों को, तो I think area of interest भी बिल्ड करना थोड़ा आसान हो जाएगा।
बहुत आसान हो जाता है, आपके एफर्ट स्ट्रीमलाइंड हो जाते हैं।
हम्म। सही बात है, हाँ।
और देखिए इंजीनियरिंग पढ़ने का जो असली आनंद होता है, जैसे अगर मैं टीचर हूं, आप मेरे से पूछें तो जैसे आपने मैकेनिकल इंजीनियरिंग पढ़ ली, सिविल इंजीनियरिंग पढ़ ली, जो असली आनंद है इंजीनियरिंग का वो इस बात में लाई करता है कि जब एक बारी हम सारे सब्जेक्ट्स पढ़ लेते हैं, सिविल इंजीनियरिंग के, मैकेनिकल इंजीनियरिंग के, कंप्यूटर साइंस के, तो इतनी प्रैक्टिकलिटी है और लास्ट में जाकर जब हमें समझ में आने लगता है कि ये सारी चीजें इंटरलिंक्ड है एक दूसरे के साथ।
हम्म। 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 हम्म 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 हम्म
जैसे मान लीजिए स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल का कुछ हिस्सा फ्लूइड मैकेनिक्स से इंटरलिंक्ड है, Fluid mechanics thermo thermal sciences से इंटरलिंक्ड है, थर्मल साइंसेस किसी और से इंटरलिंक्ड है।
एग्जैक्टली, हाँ। हम्म हम्म। हाँ। एग्जैक्टली।
कॉलेज लाइफ में हमें यही नहीं समझ में आ पाता कि इन सब का रेलेवेंस क्या है।
एग्जैक्टली। <laughs>
और जब इस तरह के किसी चीज के साथ हम लोग इसको इंटीग्रेट करते हैं तो एक वो शब्द हम लोग इस वीडियो को डिस्कस करने से हम बच्चे को बोलते हैं अपना ड्रीम जॉब, ड्रीम चुन लो।
हम्म। हम्म। हाँ हाँ।
अरे ड्रीम तो बच्चा तब चुनेगा ना जब उसे पता होगा कि यार मेरी मैकेनिकल इंजीनियरिंग या सिविल इंजीनियरिंग, इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग मेरे को किस किस डोमेन में मैं अपने कैरियर को फ्रेम कर सकता हूं।
जब उसको पता हो। एग्जैक्टली, हाँ।
अब मान लीजिए कोई अपना ड्रीम जॉब आईएसआरओ चुनना चाहता है, भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर चुनना चाहता है, बट वो तो तभी समझ में आएगा ना कि यार मैं न्यूक्लियर फील्ड में इसलिए काम करना चाहता हूं क्योंकि मेरा थर्मल फील्ड में इंटरेस्ट है, या फिर मेरा एरोडायनेमिक्स में बहुत ज्यादा इंटरेस्ट है, ड्रैग लिफ्ट इन सब चीजों के बारे में पढ़ना मुझे पसंद है कि स्ट्रक्चर कैसा होना चाहिए, प्रपल्शन कैसा होना चाहिए, तब जाके तो बच्चा अपना ड्रीम डिसाइड कर पाएगा ना कि ISRO is my dream.
हम्म हम्म। एग्जैक्टली। हम्म। हाँ। हम्म हम्म हम्म। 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 सही बात है। हम्म हम्म।
अब बच्चा इतना ज्यादा लॉस्ट है, I am really sorry to say this word for you, but सच्चाई यही है, बच्चा आज की डेट में इंजीनियरिंग कॉलेज में लॉस्ट परिस्थिति में है।
hmm. हम्म।
और ये एक माध्यम है, ये जो एक कोर्स है, ये आपको उस लॉस्ट परिस्थिति से निकालने की एक कोशिश है।
कोशिश है। हाँ, एग्जैक्टली।
डेफिनेटली।
हम्म। इससे एरिया ऑफ इंटरेस्ट भी क्लियर होगा।
और इसमें ना एक तो आपको ये भी क्लैरिटी मिलेगी कि टेक्निकल, देखो बच्चे को नहीं टेक्निकल समझ में आया तो उसे इंटरेस्ट नहीं आया, या उसने समझ लिया कि हाँ अच्छे से, फिर उसे ये पता लगा कि मुझे यार टेक्निकल फील्ड में इंटरेस्ट है
हम्म। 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 एग्जैक्टली। हम्म हम्म
ये मेरे काम की चीज नहीं है, मतलब I am not interested in.
या नहीं है। हाँ, तो वो फर्क भी आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप एक बार अच्छे से स्ट्रीमलाइंड वे में समझ लो चीजों को, ताकि
हम्म
हम्म हम्म हम्म
आपको ये पता चल जाए। हाँ, क्योंकि सर कई बार ऐसा होता है कि इंजीनियरिंग करने के बाद बच्चे एमबीए करने चले जाते हैं,
हम्म।
हम्म
हाँ,
बट वो डिसीजन भी किस बेसिस पे लिया आपने
जब
हम्म हम्म
कि हाँ तो
इंजीनियरिंग समझ आ गई।
हम्म
इंजीनियरिंग समझ आ गई, लेकिन आपको पता है यार ये मेरा उतना एरिया ऑफ इंटरेस्ट नहीं, लेकिन चीज समझ ही नहीं आई, उस
हाँ। हम्म
हम्म हम्म
वजह से हताशा में लिया गया निर्णय, तो
हम्म
हम्म।
वो आपको आगे भी तो थोड़ी हताशा ही देगा।
अब सर इस पे एक मैं एग्जांपल भी देना चाहूँगी।
हम्म हम्म
आजकल अ, कोई बहुत टैलेंटेड स्टूडेंट होता है, पहले वो इंजीनियरिंग करता है, फिर इंजीनियरिंग सर्विसेज एग्जामिनेशन निकाल देता है, फिर वो आगे जाता है यूपीएससी निकाल देता है।
हम्म
तो जनरली बच्चे कहते हैं कि जब आपको ईएससी नहीं करना था तो सीट क्यों वेस्ट कर दी, ऐसी बात होती है।
हम्म
जबकि उसका एक्चुअल रीज़न पता है क्या है, जब वो इंजीनियरिंग कर रहा था और उसने इंजीनियरिंग को समझा तो उसको समझ आया कि मेरा इंटरेस्ट है, मुझे ईएससी की तरफ जाना चाहिए।
यस।
जब उसने ईएससी लेवल की नॉलेज गेन कर ली और उसका माइंड थोड़ा सा और ओपन अप हुआ, तब उसको समझ आया कि नहीं, मेरे पास और पोटेंशियल है, मैं यूपीएससी भी जा सकता हूँ।
हम्म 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 हम्म
तो जब वो इंजीनियरिंग कर रहा था तब उसको नहीं पता था कि वो यूपीएससी लेवल का एस्पिरेंट है।
हम्म हम्म आप हाँ, आपकी बातों को मैं एक लाइन में समराइज करता हूँ।
नॉलेज से सर क्लैरिटी मिली, पढ़ाई करते करते क्लैरिटी मिली। हम्म। हम्म।
जैसे जैसे लाइफ के अंदर आपकी मैच्योरिटी और विजडम बढ़ता चला जाता है ना, इसको मैं कहता हूँ जनरल भाषा में माँ सरस्वती का आशीर्वाद आने लगता है, क्योंकि विजडम की देवी है।
हाँ हाँ हाँ। जी। <laughs> एग्जैक्टली।
जैसे जैसे आपकी मैच्योरिटी और विजडम बढ़ती चली जाती है ना, आपकी डिसीजन मेकिंग इंप्रूव होने लगती है।
हम्म। हाँ। हम्म।
आपको as a person, every human being is different, तो एज अ पर्सन आपको ये पता चलने लगता है कि यार where I am interested and मैं किस डोमेन में काम करना चाहता हूँ।
hmm hmm hmm. हम्म।
अब जनरली बच्चों के साथ क्या होता है, वो 24-25 की उम्र में पहुंचे तब उन्हें लगता है कि ये वाली फील्ड में मेरा इंटरेस्ट है, फिर किसी और सर्टेन एज में पहुंच के उन्हें लगता है नहीं मैं तो दूसरी चीज के लिए बना हूं।
हाँ हाँ। हम्म।
तो बेसिकली क्या है, एज के साथ विजडम डेवलप हो रहा है।
एग्जैक्टली।
ये एक ऐसा कोर्स है जो आपको इंजीनियरिंग कॉलेज के फर्स्ट ईयर में, मैं ये नहीं कह रहा कि हंड्रेड परसेंट विजडम डेवलप हो जाएगा, लेकिन हाँ एक मौलिक स्तर, एक फंडामेंटल स्तर का विजडम जरूर दे देगा, जिसकी वजह से आपकी मैच्योरिटी इंप्रूव होगी, आपको इंजीनियरिंग को देखने का नजरिया इंप्रूव होगा और अपने फ्यूचर के लिए आपकी डिसीजन मेकिंग इंप्रूव हो जाएगी।
हम्म। हम्म। सही बात है। हम्म। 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 एग्जैक्टली।
आज की डेट में सर जो भी हम बातचीत कर रहे हैं, ये फंडामेंटली ड्रिवन इसी बात से है कि बच्चा बेचारा रैंडम है, उसको यही नहीं पता, कभी एक थॉट आता है, फिर किसी यूट्यूबर ने कुछ और बता दिया, उसको दूसरा थॉट आना शुरू हो गया, फिर किसी फाइनेंस वाले यूट्यूबर ने बता दिया, उसका कहीं और इंटरेस्ट जागृत हो गया।
हम्म। हम्म। कभी दूसरा। हम्म हम्म। एग्जैक्टली। हाँ।
Basically it's a disrupted medium.
हम्म
And nobody can understand कि यार उसको स्ट्रीमलाइन कहाँ करूं मैं।
सही बात है।
तो जब तक आप खुद की इनवर्ड जर्नी नहीं करोगे, और ये course आपको engineering में अपनी खुद के पहचानने में मदद करेगा कि who the hell are you from inside. तो सर एक अंदर से फीलिंग आना शुरू हो जाती है ना कि लमिया, जैसे हमने बहुत बारी देखा है, अरे बस thermal is my section, design is my section.
सही बात है,
है ना? ये मानसिकता खुलती है नॉलेज आने के बाद,
और सर यहीं से जो है ना फिर सेग्रीगेशन स्टार्ट होता है। कुछ आईएसआरओ की तरफ जाते हैं, कुछ बार की तरफ जाते हैं, गेट की तरफ, और कुछ ऐसा नहीं कि सब गवर्नमेंट जॉब की तरफ ही जाते हैं, कुछ लोग यहीं से सीख लेके प्राइवेट जॉब्स की तरफ भी बढ़ते हैं।
आज की डेट में तो हम लोग डिस्कस भी कर चुके हैं अपने एमटेक एडमिशन गाइडेंस वाले सीरीज में कि अपॉर्चुनिटीज की कमी नहीं है।
सही बात है।
देश का प्राइवेट सेक्टर भी बाहें फैला के आपके आगे खड़ा हुआ है, लेकिन आप उस काबिल तो बने।
सही बात है।
आप इंटीग्रेट करना तो सीखें चीजों को, आप ये तो सीखें कि मुझे कौन सा राइट स्किल सेट डेवलप करना है। आप अगर फर्जी बातों में टाइम वेस्ट करते रहेंगे और आप सिर्फ रैंडम मॉलिक्यूल की जगह यहां से वहीं घूमते रहोगे तो यार एंड ऑफ the day आपको ना तो जॉब मिल पाएगा और ना तो आपके अंदर वो कैपेबिलिटी जनरेट हो पाएगी कि आप अपने आप को ढांढस बिता पाए।
सही बात है।
इस तरह की सिचुएशन में चार साल करने के बाद ना लड़के को मिलता है एक तगड़ा झटका, रियलिटी चेक, और फिर लड़का सड़क पे जाके चिल्लाना शुरू करता है कि जॉब्स नहीं है। लड़का चिल्लाना शुरू करता है कि भाई engineering बेकार है, इस तरह की बातचीत भी शुरू है।
हाँ, हाँ,
तो बेटा तुम्हें उन सब चीजों से बचाने के लिए, तुम्हारी इस पीड़ा को समझते हुए ये एक बहुत बेहतरीन course हम लोगों ने डिजाइन किया है।
यस।
छोटू सा course है, छोटा पैकेट बड़ा धमाका।
हाँ।
इसके जो असर हैं वो बहुत बड़े वाइड स्पेक्ट्रम में असर है, लेकिन ये समझ वही पाएगा जिसके पास गहराई है। क्योंकि देखिए कभी कभार क्या होता है ना, आजकल रील्स वाली दुनिया में जो मैच्योरिटी वाली बातचीत है या सर क्या कन्वे करने चाह रहे हैं, वो सिर्फ एक सर्टेन जेनेट्री ऑफ स्टूडेंट्स तक ही सीमित है वो बात।
कम समझ आती है।
तो ठीक है, हर तरह के व्यक्तित्व के लिए हम बातचीत कर रहे हैं। आज हमने गहराई वाली बातचीत करी, और भी फर्दर पॉइंट्स हैं आप बताएं।
सही बात है। हाँ जी sir. So sir if you want to add some words.
So uh, एक तो ये जो बातचीत हमारी हुई, दूसरा कि देखो course का अगर आप बात समझोगे, जैसे हम course के बारे में बात कर रहे हैं, तो जो MADE EASY के एक्सपीरियंस्ड लोग हैं, जिनने वैरायटी ऑफ स्टूडेंट्स को देख रखा है, जिन्होंने वैरायटी ऑफ एग्जाम्स को देख रखा है, जिन्हें सेमेस्टर के अंडरस्टैंडिंग है कि आपके सेमेस्टर में चीजें क्या आती हैं, वो सीनियर फैकल्टीज ही इस course को कवर कर रहे हैं।
कवर कर रहे हैं।
तो इसीलिए हम बार बार ये बात कह रहे हैं कि एक टाइम बाउंड मैनर में आपको, जैसे आ, हम ऐसा होता है ना कि मैं अगर कई बार बताऊं, कभी कभी <clears throat> जैसे सपोज engineering से हट के कोई चीज है और उसको जानने के लिए कोई यूट्यूब का वीडियो देखा, अब देख लिया आधा घंटा, लेकिन ये समझ में आया यार इसने तो टाइम वेस्ट कर दिया,
हम्म हम्म हम्म।
<laughs> आधा घंटा वापस नहीं आएगा।
और आधा घंटा वापस वापस नहीं
आज की डेट में मैक्सिमम यही हो रहा है सर।
हम्म।
आएगा। और दूसरा, आपने जो समय निकाला किसी चीज के लिए, तो वो समय आपका इंटरेस्ट डेवलप हुआ, आपने निकाला, अब वो इंटरेस्ट भी आपका खत्म हो गया।
हम्म। हम्म।
तो
हम्म।
सही बात।
फिर अब कॉलेज के बच्चे को तो आप जानते हो ना, उसने करी किताबें बंद, दोस्त को किया फोन कि यार चलो चाय पीने
<laughs> तुरंत बंद करा और निकल लिए।
चलते हैं।
चलते हैं,
हाँ।
<laughs>
बस। अब ये ये जो चीज है ना, ये चीज बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि
हाँ।
हम्म।
आपको इंफॉर्मेशन एक जगह पे सारी जानकारी मिल गई, अच्छे से मिल गई, और उसके बाद आप उसको अपनी चीजों के साथ इंटीग्रेट कर सकते हो,
हम्म। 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 सही बात है। तो सर मैं तो यही कहना चाहूँगी कि देखो एज अ मेंटोर मैं आपको यही समझाऊंगी कि मस्ती मज़े अपनी जगह हैं, और जो मस्ती आप अपने कॉलेज में कर रहे हो उससे कहीं गुना ज़्यादा मस्ती आप अपने कॉलेज के बाद कर सकते हो अगर आप अपना फ्यूचर सेट कर लो।
हम्म।
क्योंकि सर, अ, मैं मिड पर हूँ, आपके पास बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस है और जो कॉलेज लाइफ है वो मैं जी के आई हूँ, तो मैंने कॉलेज वाले स्टूडेंट्स को भी देख रही हूँ मैं और आप लोगों को भी देख रही हूँ, तो मुझे लगता है कि जो कॉलेज स्टूडेंट मस्ती कर रहे हैं उससे कहीं गुना ज़्यादा मस्ती आप लोग कर रहे हैं।
हम्म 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 हम्म, बिल्कुल बिल्कुल, इसमें कोई शक ही नहीं है, क्योंकि जब आप अपने मतलब हमें तो पहले से ही पता है we are die hard teachers, और इसके माध्यम से हम आने वाली पीढ़ी को भी मतलब गाइडेंस अगर हमसे हो पाए, ठीक है, हमसे भी गलतियां हुई हैं सर, हम भी कोई वो नहीं है, let us be very frank about it.
<laughs> yes. हम्म। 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 हम्म।
जब हम इंजीनियर थे तो हमने जो पेन ऑब्जर्व किया है, हमारे आने वाला जनरेशन उस पीड़ा को से, मान लीजिए पीड़ा का लेवल 100 था, अगर हम 20 पे ही उनको रोक पाए कि यार ठोकर खाने से तुम बच गए, तो यार हमारा, हमने आपके लाइफ में वैल्यू ऐड कर दी।
हम्म। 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 उससे अच्छा क्या है। हम्म, हम्म, हम्म। और आज का सर टाइम ऐसा है, अ, इतने सारे एस्पिरेंट्स इंजीनियरिंग करके बाहर निकल रहे हैं, यहाँ पर इंस्टेड कि आप गलती कर कर के सीखो, उससे ज़्यादा बेटर है कि जो आपके एक्सपीरियंस्ड मेंटोर हैं उनसे आप सलाह मशवरा लेके उनकी एक्सपीरियंस का यूज़ करके आप अपने लाइफ के जर्नी को आसान बनाएं।
सेम पर्पस यही है। हम्म। हम्म। बिल्कुल।
अगर आप अपने बड़ों से थोड़ा एक्सपीरियंस, अ, शेयर कर लोगे, मतलब उन, उन, उनका एक्सपीरियंस आपने ले लिया और उसको अपनी लाइफ में यूज़ कर लिया, तो सर जो सीढ़ी में जो, अ, मान लो 20 स्टेप थे तो आप 10 में ही उसको कवर कर ले जाओगे,
हम्म, हम्म, हम्म।
इजी स्टेप के साथ कवर कर लेगा।
बिल्कुल, very well said.
इजी स्टेप्स के साथ।
<laughs> इजी स्टेप के साथ कवर कर पाओगे।
नहीं सर, पढ़ाई का तो आई थिंक कोई भी सब्स्टिट्यूट नहीं है।
और ऐसा ना सोचे बच्चों के हम लोग क्या सर फर्स्ट ईयर से ही पढ़ना शुरू कर दें क्या।
हम्म, हम्म,
अगर आप दिन में, बहुत छोटा सा कोर्स है, इसको इसी तरीके से प्लान किया गया है कि बच्चा अगर दिन में अपना हाफ एन आवर भी दे दे हमारे साथ, तो ना हंसी खेल ठिठोली एक तरफ, कॉलेज में भी आप मस्ती करिए, कोई दिक्कत की बात नहीं है, हाफ एन आवर तो निकाल सकते हो ना, 1 आवर तो दिन का निकाल सकते हो।
हम्म, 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 सही बात है।
यार आप कॉलेज के गेट के अंदर फेस्ट मनाने नहीं गए हो, समझो इस बात को, आप अपने कैरियर को शेप करने गए हो।
<laughs> सही बात।
तो जब आप दुनिया जहान की चीजों में टाइम इन्वेस्ट कर सकते हो, तो आप पढ़ाई के लिए, उस सही माइंडसेट के लिए और अपने कैरियर को डिसीजन मेकिंग इंप्रूव करने के लिए अगर एक घंटा भी डेली दे देते हो, so it is more than worth it,
हम्म, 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 हाँ, हम्म, सही बात।
more than sufficient है,
more than sufficient.
और हम कॉलेज लाइफ में इतना इन्वॉल्व हो जाते हैं कि हम उसी को ही जो है ना डेस्टिनी मान लेते हैं, दुनिया समझ लेते हैं, तो वो एक जर्नी का पार्ट है।
हम्म, दुनिया समझ लेते हैं, डेस्टिनी समझ लेते हैं।
आप उसमें इन्वॉल्व होइए, मगर इतना भी मत इन्वॉल्व हो जाइए कि आपको उसके आगे कुछ नज़र आना ही बंद हो जाए कि उसके आगे बहुत लंबी दुनिया है, बहुत लंबा सफ़र है, उस सफ़र को तय करने के लिए आपको नॉलेज की रिक्वायरमेंट होगी।
हम्म हम्म हम्म
So easy step is the course जहाँ पर आपको रिकॉर्डेड सेशंस मिल रहे हैं एंड फ़र्स्ट ऑफ़ जून से आई थिंक सर ये सेशंस स्टार्ट होंगे, रिकॉर्डेड होंगे सारे सब्जेक्ट एक साथ, इस वजह से आपको दिए जा रहे हैं ताकि आप अपने सेमेस्टर्स के साथ जो है वो कोई भी सब्जेक्ट को अलाइन कर पाओ ईजिली तरीके से, और पढ़ाई का कोई सब्सटीट्यूट नहीं है, थोड़ी सी मेहनत कर लोगे।
यस, कोई सब्सटीट्यूट नहीं है, देयर इज।
और एक राज की बात बताऊं, कॉलेज में मत पढ़ना, घर आके वापस से पढ़ना, अदरवाइज।
<laughs>
<laughs>
बल्कि हम तो कह रहे हैं कि मतलब आपके कॉलेज में कोई कंपनी आए तो अपने हॉस्टल के कमरे में शांति से EASY STEP से आप अपने चार पांच सब्जेक्ट तैयार कर लेना, कंपनी में बैठने से पहले दोस्तों को भी मत बताना।
अरे सर मेरे कॉलेज में एक लड़का था, हाँ मेरे कॉलेज में एक लड़का था, हमारे साथ ही बोलता था हमने भी नहीं पढ़ा, हमने भी नहीं पढ़ा, और जब रिजल्ट आए फर्स्ट आ जाता था, हम सब फेल हो जाते थे।
<laughs> उनको करने दो, टाइम वेस्ट कर रहे हैं तो। हाँ, रिजल्ट आए तो फर्स्ट आ जाता था। हम्म हम्म हम्म।
तो वो वही बच्चा है जो घर जाके एक घंटा EASY STEPS के सेशंस देखता था।
बिल्कुल बिल्कुल। So I think we have discussed quite a bit and हम लोगों ने uh, जो ये EASY STEP which is the first step towards your engineering mindset, towards the job, towards your career, तो इस course को आप उसी तरह से देखें।
तो yes sir,
मेरे हिसाब से तो it is going to add hell lot of value to your life. आप सोच भी नहीं सकते हो कि किस तरीके से ये आपके लाइफ को परिवर्तित करने की क्षमता रखता है, सिर्फ एक छोटू सा course. Okay, so yeah we should wrap up I think.
सो, uh, इसके अलावा भी आपके Yes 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 so इसके अलावा भी आपके कोई डाउट्स हों तो कमेंट सेक्शन में लिखना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। Thank you very much for listening us so sincerely. मिलते हैं आपसे नेक्स्ट सेशन में। गुड बाय, टेक केयर, जय।
जय हिंद, नमस्कार।